नमस्कार दोस्तों, मैं रूपेश कुमार और आप देख रहे हैं BOL BULBUL। दोस्तों ईएसपी के बारे में मैंने बहुत सारा वीडियो बनाया है, तो उसी वीडियो में ईएसपी क्या है, ईएसपी कैसे काम करता है, ईएसपी का पूरा डिटेल पार्ट्स के बारे में मैंने आपको डिटेल में समझाया था। तो आज का वीडियो में हम सीधा ईएसपी का अंदर में चल के देखेंगे कि ईएसपी का अंदर क्या है। वो जितना सारा पार्ट्स के बारे में मैं आपको बताया था वो पार्ट्स को हम फिजिकली आज हम देखेंगे। तो बिना देरी किए जल्दी से जल्दी हमारे ये पेज को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए दोस्तों। और हो सके तो जो लोग फेसबुक में देख रहे हैं ये वीडियो को, वो भी पेज को लाइक करें और फॉलो करें। तो चलिए दोस्तों, ये है एक ESP field. ESP का हमने जो ईएसपी के बारे में हमको बात कर रहे हैं, ईएसपी में तीन फील्ड हैं। तो ये वाला है उसका गैस डिस्ट्रीब्यूशन चैम्बर। जैसा कि मैंने बोला था कि ईएसपी के अंदर जब एयर घुसता है, यानी जितना सारा फ्लाई ऐश ईएसपी का अंदर में जाएगा, पहले क्या होगा, वो एक डिस्ट्रीब्यूशन चैम्बर के थ्रू होके जाएगा। तो ये हो गया था हमारा गैस डिस्ट्रीब्यूशन चैम्बर। तो चलिए आगे देखते हैं आगे क्या है। तो कोशिश करेंगे फील्ड के अंदर घुसने की। तो ये जो डोर दिखाई दे रहा है दोस्तों, छोटा सा डोर है, इसको हम बोलेंगे इंस्पेक्शन डोर। तो इसी डोर के अंदर आपको अंदर जाना है, ईएसपी के अंदर इसी डोर के जरिए आप अंदर घुस सकते हैं। बहुत ही छोटा सा होल है, मैन होल भी इसे बोला जाता है। ये होल क्यों रखा जाता है, क्योंकि इसका मेंटेनेंस करने के लिए इसी साइड से अंदर आपको घुसना पड़ेगा। तो ये वाला जो आपको दिखाई दे रहा है ये उसका एक rapper मोटर है। rapper मोटर का काम क्या है, मैंने हमारे वीडियो पुराने जो जितना सारा वीडियो था, वीडियो में मैंने आपको समझाया था। ये मोटर है, ये मोटर जब हम इसको सप्लाई देंगे तो मोटर घूमेगा और मोटर के साथ देखिए ये एक शाफ्ट लगा हुआ है, पूरा लंबा सा शाफ्ट जो ESP field के अंदर गया है। देखिए दोस्तों, ये देखिए लंबा शाफ्ट पूरा इधर से निकलता हुआ पूरा उस साइड तक गया है, पूरा टोटल फील्ड के अंदर ये शाफ्ट है। और शाफ्ट में देखिए दोस्तों, ये देखिए रैपिंग मैकेनिज्म इसको कहा जाता है। देखिए हैमर सब लगा हुआ है, देखिए कोई नीचे का डायरेक्शन में, कोई साइड का डायरेक्शन में, ऐसे सब हैमर गिरा है दोस्तों। तो ये जो मोटर घूमेगा तो क्या करेगा, ये हैमर को भी घुमाएगा, तो ये कंटिन्यूसली हैमरिंग करता रहेगा।
हैमरिंग क्यों करेगा? क्योंकि ये जो देखिए, चलिए अंदर हम घुसते हैं, घुसने के बाद मैं आपको समझाऊंगा कि क्यों ये हैमरिंग किया जाता है दोस्तों। देखिए अभी मैं अंदर हूँ और ये अंदर है। अब जितना सारा प्लेट दिख रहे हैं इसको बोलते हैं collecting plate और एक है discharge वायर। यानी देखिए एक प्लेट, फिर उसके साइड में आ गया ओआर, फिर प्लेट, ओआर, प्लेट, ओआर, ऐसे पूरा ये टोटल फील्ड के अंदर ऐसा डिस्ट्रीब्यूट हुआ है। लेकिन दोस्तों देखिए, जैसे नीचे आपको हैमर दिखाई दे रहा था, उसी टाइप का हैमर भी ऊपर में भी दिखाई दे रहा है। देखिए दोस्तों, सेम टाइप का हैमर। और ये वाला हैमर कहाँ से लगा हुआ है? ऊपर में एक rapper मोटर है, ये rapper मोटर के साथ ये कनेक्टेड है। ये कैसे कनेक्टेड है? थ्रू ये tie rod. ये देखिए ऊपर से नीचे तक, नीचे यानी ये हैमर शाफ्ट तक एक tie rod आया है। ऊपर एक मोटर है rapper मोटर, rapper मोटर के साथ ये tie rod कनेक्टेड है। ये tie rod ये हैमर को कनेक्ट करता है दोस्तों, हैमर शाफ्ट को। तो इसके बारे में हम बाद में देखेंगे, लास्ट वीडियो के लास्ट में मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कैसे ऊपर का मोटर से ये tie rod के जरिए ये हैमरिंग पूरा कंप्लीट होता है, उसका प्रोसेस मैं आपको समझाऊंगा। फिलहाल हम जहाँ पे खड़े हैं, दो फील्ड के बीच में हम खड़े हैं, यानी मेरा राइट साइड में एक फील्ड है और लेफ्ट साइड में ESP का दूसरा फील्ड है, और ये दोनों फील्ड के बीच में लगभग तीन फीट का गैप है, हार्डली थ्री फीट का गैप है। जैसा कि आप देख रहे हैं collecting plate एंड ओआर, ये दोनों पूरा आइसोलेटेड है, इलेक्ट्रिकल आइसोलेटेड है। यानी अगर इन दोनों के बीच में आप कंटिन्यूटी चेक करेंगे Multimeter लेके तो आपको कंटिन्यूटी नज़र नहीं आएगा, इन्फिनिटी आएगी इन दोनों के बीच में। यानी इनमें से ये जो ओआर प्लेट है, ये ओआर प्लेट पूरा हैंगिंग पोजीशन में है, पूरा हैंगिंग पोजीशन में है। यानी अगर इसे आप अर्थ के साथ भी इसका कंटिन्यूटी चेक करेंगे तो भी ये वैल्यू इसका इन्फिनिटी ही आएगा। पूरा हैंगिंग पोजीशन में है। हैंगिंग पोजीशन में कैसे है ये भी मैं आपको लास्ट में समझाऊंगा, दिखाऊंगा कि कैसे ये हैंगिंग पोजीशन में है और, और ये पूरा आइसोलेटेड होके रहता है। तो देखिए दोस्तों, ऊपर का जो हैमर है वो ओआर को हैमरिंग करेगा, ठीक है दोस्तों, और नीचे वाला जो हैमर है वो प्लेट को हैमरिंग करता है, इसीलिए उसको बोल, बोला जाता है डिस्चार्ज, नीचे वाले को बोला जाता है कलेक्टिंग। और ये हैमरिंग होने के बाद जितना सारा आश पार्टिकल सब नीचे गिरेगा, नीचे गिर के ये देखिए नीचे हॉपर है, नीचे हॉपर तक जाएगा। हॉपर में आपको ओपन्स दिखाई दे रहा है, ओपनिंग दिखाई दे रहा है, वो फिर नीचे तक चला जाएगा।
इसी हॉपर में आस पार्टिकल डिपॉजिट हो जाएगा, फिर आस को हम स्लरी फॉर्म में कलेक्ट करके उसको आस पॉइंट की तरफ भेज देते हैं। दोस्तों, मैं बार-बार आस का नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि ज़्यादातर ESP हम पावर प्लांट में यूज करते हैं और पावर प्लांट में ये इसलिए यूज किया जाता है क्योंकि इसको आस को कलेक्ट करना पड़ता है। लेकिन ESP का काम सिर्फ आस को कलेक्ट करना नहीं होता है, ESP सीमेंट प्लांट में भी यूज होता है और रिफाइनरीज में भी यूज होता है। जैसा कि एल्यूमिना रिफाइनरी में एल्यूमिना पार्टिकल को कलेक्ट करने के लिए ये ESP का इस्तेमाल होता है। तो दोस्तों, ESP इतना फाइन आस पार्टिकल को कैसे पकड़ लेता है और वो भी 99.9% आस को ये कलेक्ट कर लेता है, पूरा 100% एफिशिएंसी में काम करता है ESP। तो ये कैसे काम करता है, इसका वर्किंग प्रिंसिपल, इसके बारे में मैंने एक वीडियो डिटेल में बनाया है। आप चाहे तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं, उसका मैं लिंक आज का डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उसे आसानी से देख सकते हैं, चिंता करने की ज़रूरत नहीं। तो दोस्तों, ये जो ESP है, ESP का अंदर हमने देखा दो प्लेट है, collecting plate और एक OR। ये दोनों के बीच में गैप रहता है, ये दोनों इलेक्ट्रिकली आइसोलेटेड रहते हैं। और मैंने जैसे बोला था कि OR वाला जो है वो हैंगिंग पोजीशन में रहता है और कलेक्टिंग वाला वो फिक्स पोजीशन में रहता है, collecting plate वाला। देखिए दोस्तों, ESP का ऊपर में कुछ काम चल रहा है, इसलिए कुछ डस्ट पार्टिकल ऊपर से नीचे गिर रहे हैं। तो दोस्तों, ESP का काम करने से पहले आपको ESP का सही तरीके से शटडाउन प्रोसीजर मालूम होना चाहिए। ESP को कैसे शटडाउन किया जाता है उसके बारे में मैंने एक वीडियो डिटेल में बनाया है, आप उसे चाहे तो देख सकते हैं। उसका लिंक भी मैं आज का डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो दोस्तों, ESP के बारे में मैंने बहुत सारा वीडियो बनाया है, आप सभी वीडियो को अगर देख लेंगे तो आपको और भी मज़ा आएगा और भी आसानी से आप इसे समझ सकते हैं। दोस्तों, मैं बार-बार एक शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूँ कि हमर, हमर यानी हथौड़ा। ये देखिए दोस्तों, नीचे हथौड़ा, ये हमर कैसा काम करता है। चलिए दोस्तों, उसको भी थोड़ा हम ट्राई करके देखते हैं हमर कैसा काम करता है और इस ये collecting plate को कैसे हैमरिंग करता है। देखिए दोस्तों, ये देखिए हैमर, देखिए दोस्तों, ऐसे ये शाफ्ट घूमेगा तो ये हैमर ऐसे आके लग जाएगा, उसी collecting plate में लग जाएगा। देखिए दोस्तों, ऐसे लग गया और ये पूरा जोर से होगा ये, क्योंकि ये कंटिन्यूसली घूम रहा है और बहुत सारा हैमर लगा हुआ है, बहुत सारा जितना सारा collecting plate है सभी collecting plate के साथ एक हैमर जुड़ा हुआ है। देखिए दोस्तों, collecting plate फिक्स्ड पोजीशन में रहता है और नीचे देखिए पूरा फिक्स पोजीशन में रहता है दोस्तों।
ये जैसे कि मैं बोला था कि मैं दो फील्ड का बीच में, इसीलिए आपको आसपास में दो सपोर्ट insulator दिखाई दे रहे हैं, जो कि लेफ्ट साइड वाला सेकंड फील्ड का है और राइट साइड वाला जो फर्स्ट फील्ड का है। ऐसे यहाँ पे आपको दो दिखाई देंगे और उसी साइड में और दो दिखाई देंगे, दो कॉर्नर पे। तो चार सपोर्ट insulator पे इसको हम हैंगिंग पोजीशन में रखते हैं, suspension tube उसके अंदर आता है। सपोर्ट insulator दिया जाता है क्योंकि इंसुलेटिंग हमको करना है, ये फील्ड को हमको इंसुलेटिंग करना है, यानी उसका जो सप्लाई देंगे ये सप्लाई कहीं पे टच नहीं होगा, पूरा आइसोलेटेड होके अंदर से insulator थ्रू होके ये फील्ड को चार्ज करेगा, ये वायर को चार्ज कर देगा। तो दोस्तों insulator को देखने के लिए हमको insulator chamber के अंदर घुसना पड़ेगा, रूफ टॉप में हमको जाना पड़ेगा। रूफ टॉप के ऊपर insulator chamber रहता है, तो उसके अंदर घुसने से आपको ऐसा दिखाई देगा। ये देखिए दोस्तों सपोर्ट insulator, दो सपोर्ट insulator है, एक है सेकंड फील्ड का और लेफ्ट साइड वाला फर्स्ट फील्ड का, ऐसा रहता है दोस्तों। और सपोर्ट insulator के नीचे हम देते हैं, ये देखिए दोस्तों insulator heater, क्योंकि insulator को हमेशा गर्म करके रखना पड़ता है, ठंडा हो जाएगा तो फिर ये मॉइस्चर कंटेंट आ जाएगा और ये फ्रैक्चर होना शुरू हो जाएगा, क्रैक हो जाएगा। इसीलिए उसको प्रोटेक्शन करने के लिए हमको insulator heater एक लगाना पड़ता है दोस्तों। और ये थर्मोस्टेट से भी स्टार्ट होता है, नहीं तो ये परमानेंट भी ये स्टार्ट होता है। और ये फील्ड को चार्ज करने के लिए ये देखिए दोस्तों डीसी सप्लाई दिया जाता है, जैसे कि हाई वोल्टेज डीसी सप्लाई दिया जाता है। ये insulator के अंदर suspension tube रहता है और suspension tube के जरिए ये हाई वोल्टेज डीसी सप्लाई दिया जाता है, तो ये फील्ड को चार्ज कर देता है दोस्तों। यहाँ पे और एक इम्पोर्टेंट चीज़ है दोस्तों, ये देखिए दोस्तों सपोर्ट insulator के ऊपर एक और एक छोटा सा insulator लगा हुआ है दोस्तों, इसे कहते हैं pin insulator. और ये pin insulator लिफ्टिंग एलिमेंट के साथ कनेक्टेड है, उसका ऊपर लिफ्टिंग एलिमेंट है दोस्तों। और ये लिफ्टिंग एलिमेंट ये एक मोटर के साथ कनेक्टेड है, ये इसको बोलते हैं discharge rapper. Discharge rapper घूमेगा, फिर ये लिफ्टिंग एलिमेंट ऐसे ऊपर नीचे होता रहेगा। और उसके हिसाब से ये देखिए दोस्तों, ये जो रॉड है, ये जो pin insulator है, pin insulator भी ऊपर नीचे होता रहेगा। और pin insulator के साथ हमारा जो tie rod है, tie rod कनेक्टेड रहता है। और tie rod किसके साथ कनेक्टेड रहता है? tie rod कनेक्टेड रहता है हमारा अंदर का जो ओआर प्लेट है, ओआर के साथ ये कनेक्टेड रहता है। तो लिफ्टिंग एलिमेंट ऑपरेट होगा तो ये वाला अप डाउन होता रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों ये था ESP का अंदर और उसका बाहर का टोटल हिस्सा। आशा करते हैं आज का वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो हमारे साथ अंत तक रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखते रहिए BOL BULBUL। धन्यवाद।